Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं अरबी की सब्जी। वैसे बारिश की सीज़न स्टार्ट हो चुकी है तो सीजनल सब्जियां तो हमें खानी चाहिए और बच्चों को भी खिलानी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम अरबी ली है। इसे मैंने अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है दो तीन बार, क्योंकि इस पर बहुत मिट्टी लगी हुई होती है। अब यहाँ हम कुकर में सारी अरबी को डाल के थोड़ा नमक डाल के इसे दो विसल लगा के बॉयल कर देंगे। इसे ज़्यादा विसल मत लगाइएगा वरना ये ओवर कुक हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमें इसका ऊपर का छिलका पूरा निकाल देना है। अब हम यहाँ इसे तल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था। अब धीरे धीरे करके हम इसमें सारी अरबी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से क्रिस्पी एकदम ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसे लो फ्लेम पे तल लेना है। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आप इसे रात को बॉईल करके रख दीजिए और सुबह बस फ्राई करके मसाला लगा के बच्चों को टिफ़िन में भी पैक कर दीजिए। तो देखिए अरबी हमारी एकदम ब्राउन और क्रिस्पी हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं दूसरी अरबियाँ डाल देती हूँ तलने के लिए, तब तक हम इसका मसाला तैयार कर देते हैं। तो इसमें मसाले का कोई माप नहीं रहता, आप अपने हिसाब से मसाला डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा नमक, नमक हमने ऑलरेडी बॉयल में डाला था, और थोड़ी हल्दी, थोड़ी सी हींग और आमचूर पाउडर। अगर आप आमचूर पाउडर नहीं है तो वो चलेगा, वो ऑप्शनल है, आप रेगुलर मसाले भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो सारे मसाले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी अरबी तल चुकी है। अब हमें क्या करना है, इसकी ठंडी हो जाए तब हमें इसमें बीच में से कट लगा लेना है, बिल्कुल इस तरह से। पूरे इसको दो पार्ट में नहीं करना है, इसे बीच में से छोटा सा एक कट लगा देना है। अब हम इसमें मसाला, जो हमने मसाला बनाया था वो मसाला इसमें हम फिल करेंगे। तो बस इस तरह से हमें सारी अरबी में मसाला फिल कर देना है। अब हमें क्या करना है, मसाला भरने के बाद हमें उसकी उल्टी साइड पे उसको थोड़ा सा हल्के से प्रेस करना है ताकि मसाला अंदर अच्छे से बैठ जाए और वो खुले नहीं। बस इस तरह से हमें सारी अरबी को रेडी कर लेना है। तो इस तरह से मैंने सारी अरबी में इस तरह से मसाला ऐड करके उसे तैयार कर दिया। अब हम क्या करेंगे, एक पैन में थोड़ा सा तेल लेंगे और जो हमारा मसाला था उसे फैला लेंगे थोड़ा तेल में और सारी अरबी को इस तरह से उस पर रख देंगे। अब ऊपर से हम फिर से थोड़ा मसाला ऐड कर देंगे। बस उसे ढक के हमें सिर्फ दो मिनट के लिए पकने देना ताकि वो एकदम से क्रिस्पी हो जाए।